नमस्कार स्टूडेंट्स, M.Com फाइनल के आपके paper goods and service tax यानी वस्तु एवं सेवा कर का जो टॉपिक इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वह है process of registration under GST यानी जीएसटी में पंजीकरण प्रक्रिया कि जीएसटी में जो व्यापारी पंजीकरण कराते हैं वो किस प्रकार से कराते हैं और कौन-कौन पंजीकरण कराने के लिए उत्तरदायी है या लाइबल होगा इसमें, या किन्हें पंजीकरण करवाने की आवश्यकता है, किन्हें पंजीकरण करवाने की आवश्यकता नहीं है, ये सब हम इसमें पढ़ेंगे। जीएसटी में पंजीकरण प्रक्रिया, यदि कोई भी व्यापारी जो जीएसटी के लिए दायी है तो उसे अपना पंजीयन करवाना अनिवार्य है। यदि किसी व्यापारी ने पुराने अधिनियमों में अपना पंजीयन करवा रखा था तो वह अब मान्य नहीं होगा, उसे नए सिरे से अपना पंजीयन जीएसटी के अंतर्गत करवाना होगा। जीएसटी रजिस्ट्रेशन के लिए पैन यानी परमानेंट अकाउंट नंबर जो आयकर विभाग द्वारा आयकर दाताओं को दिया जाता है, प्रदान किया जाता है, उसकी बड़ी भूमिका होती है। कोई भी व्यक्ति पैन की सहायता से घर बैठे कंप्यूटर एवं इंटरनेट की सहायता से अपना पंजीकरण करवा सकता है। पंजीकरण के बिना कोई भी व्यक्ति या कोई भी व्यवसायी न तो अपने ग्राहकों से कर एकत्रित कर सकता है और न ही उसके द्वारा किए गए भुगतान के आधार पर इनपुट कर जमा का दावा कर सकता है। तो जीएसटी में रजिस्ट्रेशन या पंजीकरण की जो प्रक्रिया है उसमें क्या नियम है और कौन व्यक्ति इसके लिए रजिस्ट्रेशन के लिए दायी है, यानी किसे ये कराना ज़रूरी है, किसे करवाना नहीं है, तो इसके लिए हम देखते हैं आगे। पंजीकरण के लिए दायी व्यक्ति यानी पर्सन लाइबल फॉर रजिस्ट्रेशन, यानी ऐसे कौन से व्यापारी हैं जो पंजीकरण के लिए दायी है, अर्थात जिन्हें अपना जीएसटी में पंजीकरण करवाना अनिवार्य होगा। तो उसमें सबसे पहले है नंबर एक, वह पूर्तिकर्ता जिसका कुल आवर्त यानी टर्नओवर निर्धारित सीमा से अधिक है, यानी ऐसा व्यापारी या व्यवसायी जिसका वर्ष भर का कुल आवर्त यानी टर्नओवर है वह निर्धारित सीमा से अधिक है। इसका मतलब यह है कि सरकार द्वारा जीएसटी अधिनियम में एक निर्धारित सीमा एक, एक सीमा निर्धारित की है टर्नओवर के संबंध में, अगर उससे अधिक किसी व्यवसाय का टर्नओवर है तो उसे जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य होगा। देखिए, ऐसा पूर्तिकर्ता जो माल या सेवा या दोनों की करयोग्य पूर्ति करता है और किसी वित्तीय वर्ष में उसका कुल आवर्त 20 लाख रुपए से अधिक है, और केवल माल की आपूर्ति करने वाले की यह सीमा चालीस लाख रुपए है। यानी ऐसा व्यापारी या पूर्तिकर्ता जो माल या सेवा या दोनों की आपूर्ति करता है तो उसके लिए यह सीमा है बीस लाख रुपए। यानी उसका अगर टर्नओवर है, वित्तीय, एक वित्तीय वर्ष का टर्नओवर है, वह बीस लाख रुपए से अधिक होता है तो उसे जीएसटी में पंजीकरण करवाना अनिवार्य होगा। ऐसा व्यापारी या आपूर्तिकर्ता जो केवल माल की आपूर्ति करता है, केवल गुड्स के संबंध में व्यवसाय करता है, तो उसके लिए सीमा चालीस लाख रुपए है। यानी चालीस लाख रुपए से अधिक टर्नओवर होने पर वह रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए उत्तरदायी है, जीएसटी में उसे अनिवार्य रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। इस संबंध में कुछ और भी विशेष क्षेत्रों के संबंध में कुछ छूट दे रखी है, जिसमें सीमा दस लाख रुपए तक भी है। तो इसके संबंध में हम एक चार्ट द्वारा इसको समझते हैं कि किन किन क्षेत्रों में किस किस प्रकार से जीएसटी रजिस्ट्रेशन के लिए निर्धारित सीमा बनाई गई है। तो इसमें जो एक तालिका आपके सामने है, जिसके अंतर्गत जो टर्नओवर की सीमा है वो दे रखी है एक कॉलम में, और एक कॉलम में है कि जो person engaged in inter state sales in following states, यानी किन किन स्टेट्स में वह लागू है। और जो लास्ट कॉलम है उसमें वो बोथ गुड्स एंड सर्विस, यानी वो सर्विस के लिए है या गुड्स के लिए या दोनों के लिए है, इस प्रकार से इसमें दिया हुआ है। तो सबसे पहले नंबर एक देखते हैं, जिसमें जो टर्नओवर की सीमा है वो कुल आवर्त की सीमा है दस लाख रुपए निर्धारित की गई है। ये किसके लिए है? ये स्टेट है मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। और इसमें जो व्यापारी है वो यानी पूर्ति करता है वो गुड्स एंड सर्विस दोनों की आपूर्ति करने वाले होंगे, यानी जो ऐसा पूर्ति करता जो गुड्स और सेवा यानी माल और सेवा दोनों की पूर्ति करता है, दोनों के संबंध में व्यवसाय करता है, तो उसके लिए सीमा दस लाख रुपए है। दस लाख रुपए से अधिक उसका टर्नओवर होने पर ही उसे जीएसटी में पंजीकरण करवाना होगा इन स्टेट्स में। इसके बाद जो दूसरा, दूसरी सीमा है वो बीस लाख रुपए है, यानी एग्रीगेट टर्नओवर है वो बीस लाख रुपए से अधिक होने पर ही उन व्यापारियों को जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। वो कौन से स्टेट हैं? इसमें है अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, पौंडीचेरी जो एक यूनियन टेरिटरी है, और सिक्किम, तेलंगाना और उत्तराखंड। इनके लिए भी ये सीमा है बीस लाख रुपए, और ये भी बोथ गुड्स एंड सर्विस यानी सर्विस और गुड्स यानी सेवा और माल दोनों का ही व्यापार करते हैं या दोनों की आपूर्ति करते हैं, तो उनके लिए सीमा बीस लाख रुपए है।
फिर इसके बाद तीसरे नंबर पर है, जिसमें एग्रीगेट टर्नओवर की सीमा 40 लाख रुपए तक है। तो इसमें कौन कौन से स्टेट आते हैं? इसमें लगभग सभी आ जाते हैं, सभी स्टेट आ जाते हैं। In all the state except mention in first and second above and all the union territory other than Pondicherry. यानी इसमें जो प्रथम सीरियल नंबर है उसमें जो स्टेट दिए गए हैं और सेकंड में जो स्टेट दिए गए हैं और यूनियन टेरिटरी दी गई है, उनको छोड़कर सभी स्टेट इसमें आ जाते हैं और सभी जो यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, वो सब आ जाते हैं। केवल पौंडीचेरी को छोड़कर, क्योंकि पौंडीचेरी है वो दूसरे यानी 20 लाख रुपए वाली सीमा में आ गया है। इसके अलावा अन्य जो यूनियन टेरिटरी है, जिसमें अंडमान एंड निकोबार है, दादरा एंड नगर हवेली है, दमन एंड दीव है, लक्षद्वीप है, चंडीगढ़ है, जम्मू एंड कश्मीर है और लद्दाख और दिल्ली है, ये सब इसमें आ जाते हैं। यानी वो 40 लाख रुपए की सीमा में आते हैं और उसमें केवल ऐसे व्यापारी है, ऐसे पूर्तिकर्ता है जो केवल गुड्स की सप्लाई करते हैं, केवल माल की सप्लाई करते हैं। टेबल में सीरियल नंबर चार पर जो एग्रीगेट टर्नओवर की सीमा है वो 20 लाख रुपए दिखा रखी है और इसमें जो स्टेट्स वगैरह स्टेट आते हैं तो उसमें बताया गया है कि in all the states except mention in one above, यानी इसमें जो प्रथम सीरियल नंबर है उसमें जो स्टेट आते हैं जिसमें मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा है, उनको छोड़कर बाकी सभी इसमें इस सीमा में आएंगे। और ये किसके लिए है? ये for supply of ice cream, pan masala and tobacco products है। यानी ऐसे व्यापारी या ऐसे आपूर्तिकर्ता जो आइसक्रीम, पान मसाला और तंबाकू उत्पादों का व्यापार करते हैं, उनकी सप्लाई करते हैं, उनके संबंध में जो एग्रीगेट टर्नओवर है उसकी सीमा 20 लाख रुपए सालाना निर्धारित की गई है और ये सभी राज्यों में ये सीमा लागू होती है। केवल जो सीरियल नंबर एक है उसमें जो स्टेट दिए गए हैं मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा को छोड़कर वहाँ पर यह सीमा 10 लाख रुपए ही होगी। और जो सीरियल नंबर पाँच है टेबल में उसमें भी जो एग्रीगेट टर्नओवर है, कुल आवर्त है, उसकी सीमा 20 लाख रुपए ही निर्धारित की गई है। ये किसके लिए है? इन, ये है in all the state except mention in one above. ये भी सभी के लिए है, सभी स्टेट्स के लिए है। केवल जो सीरियल नंबर एक में जो स्टेट बताए गए हैं मिजोर मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा, उनको छोड़कर सभी स्टेट्स में ये सीमा 20 लाख रुपए होगी। और किसके लिए होगी ये? बोथ गुड्स एंड सर्विसेज, यानी ऐसे व्यापारी या ऐसे आपूर्तिकर्ता जो माल और सेवा दोनों की ही आपूर्ति करते हैं, दोनों का ही व्यापार करते हैं, उनके लिए जो एग्रीगेट टर्नओवर उसकी सीमा 20 लाख रुपए निर्धारित की गई है।
जीएसटी में करमुक्त सीमा संबंधी प्रावधान की ये टेबल है, जिसका अवलोकन करने पर हम ये देखते हैं कि जो पूर्वोत्तर के चार स्टेट हैं, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा, उन स्टेट में जो आपूर्तिकर्ता या व्यापारी हैं, चाहे वो माल की आपूर्ति करते हों, चाहे वो सर्विस की करते हों या दोनों की करते हों, या फिर वो जो कुछ विशेष प्रोडक्ट हैं, आइसक्रीम, पान मसाला और टोबैको प्रोडक्ट, तो उनके संबंध, उन सभी के संबंध में यहाँ पर जो कुल आवर्त यानी एग्रीगेट टर्नओवर है उसकी सीमा 10 लाख रुपए ही निर्धारित की गई है। 10 लाख रुपए से अधिक अगर टर्नओवर है तो ही उन्हें जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाने की आवश्यकता होगी। इसके बाद कुछ और स्टेट हैं जिनके संबंध में भी ये सीमा है वो 20 लाख रुपए निर्धारित की गई है। चाहे वहाँ के आपूर्तिकर्ता हैं वो माल और सर्विस दोनों की सप्लाई करते हों या केवल माल की सप्लाई करते हों तो भी ये सीमा 20 लाख रुपए ही रहेगी। वो स्टेट कौन से हैं? वो है अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, पौंडीचेरी, सिक्किम, तेलंगाना और उत्तराखंड। इसमें जो पौंडीचेरी है वो यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, बाकी सभी स्टेट हैं। तो इन स्टेट में जो आपूर्ति करता है वो चाहे गुड्स या सर्विस दोनों की सप्लाई करता हो या केवल माल की सप्लाई यानी गुड्स की सप्लाई करता हो, तो भी उसके लिए सीमा जो कुल आवर्त की सीमा है वो चालीस लाख बीस लाख रुपए ही निर्धारित की गई है। इसके अलावा कुछ विशेष प्रोडक्ट हैं जिसमें आइसक्रीम, पान मसाला और टोबैको प्रोडक्ट हैं, तो उनके लिए भी जो कुल आवर्त है उसकी सीमा 20 लाख रुपए है। ये भारत में सभी जगह है, केवल जो चार स्टेट हैं पूर्वोत्तर के, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा को छोड़कर, उनको छोड़कर जो आइसक्रीम, पान मसाला और टोबैको प्रोडक्ट हैं उनके लिए भी सीमा 20 लाख रुपए ही निर्धारित की गई है। इसके बाद ऐसे व्यापारी जो केवल माल की आपूर्ति करते हैं उनके लिए ये सीमा 40 लाख रुपए निर्धारित है, यानी उनका जो एग्रीगेट टर्नओवर है 40 लाख रुपए तक है, तब तक उन्हें जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाने की आवश्यकता नहीं है। 40 लाख रुपए से अधिक टर्नओवर होने पर उन्हें जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाना आवश्यक होगा। तो ये सभी स्टेट्स के लिए है, केवल उसमें जो नंबर एक और नंबर दो में जो स्टेट वर्णित है, यानी टेबल का सीरियल नंबर एक है और दो है, उसमें जो स्टेट वर्णित है जिसमें मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा, और इसके बाद अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, सिक्किम, तेलंगाना और उत्तराखंड तथा जो एक केंद्र शासित प्रदेश है पौंडीचेरी, वो इसमें शामिल नहीं है, उनके लिए ये सीमा अलग है।
बाकी सभी स्टेट में ये सीमा और सभी जो केंद्र शासित प्रदेश हैं पौंडीचेरी को छोड़कर उन सब के लिए सीमा 40 लाख रुपए है। यानी ऐसे व्यवसायी जो केवल माल की आपूर्ति करते हैं उनके लिए सीमा 40 लाख रुपए है, केवल एक और दो में वर्णित स्टेट को छोड़कर। और इसके बाद ऐसे व्यापारी जो माल और सेवा दोनों की आपूर्ति करते हैं उनके लिए सीमा 20 लाख रुपए है, यानी उनके लिए जो एग्रीगेट टर्नओवर है, कुल आवर्त है, उसकी सीमा 20 लाख रुपए निर्धारित की गई है। केवल उसमें जो चार स्टेट है वो इसमें नहीं आएंगे, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। बाकी सभी स्टेट्स के लिए और सभी केंद्र शासित प्रदेशों के लिए ये सीमा 20 लाख रुपए है। और जो विशेष प्रोडक्ट हैं जैसे आइसक्रीम, पान मसाला और टोबैको प्रोडक्ट हैं, उनकी अगर कोई आपूर्ति करता है, सप्लाई करता है व्यापारी, तो उसके लिए जो एग्रीगेट टर्नओवर है ये उसकी सीमा 20 लाख रुपए है, केवल जो चार स्टेट है उनको छोड़कर। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि जो चार स्टेट है मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा, उनके लिए तो सभी स्थिति में सीमा 10 लाख रुपए ही है। और जो अन्य स्टेट कुछ हैं अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, सिक्किम, तेलंगाना और उत्तराखंड तथा इसमें एक केंद्र शासित प्रदेश भी है पौंडीचेरी, इनमें ये सीमा 20 लाख रुपए निर्धारित की गई है। और बाकी सभी जगह इन इन फर्स्ट और सेकंड वाले जो सीरियल नंबर है उसमें जो स्टेट दिए उनको छोड़कर बाकी सभी जगह है जो व्यापारी केवल माल की आपूर्ति करते हैं उनके लिए सीमा 40 लाख रुपए है और जो व्यापारी माल और सेवा दोनों की आपूर्ति करते हैं उनके लिए सीमा 20 लाख रुपए है। और जो व्यापारी आइसक्रीम, पान मसाला और टोबैको प्रोडक्ट की आपूर्ति करते हैं उनके लिए सीमा भी 20 लाख रुपए है। केवल जो चार स्टेट है उनको एकदम से अलग छोड़ दिया गया है, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा, उनके लिए हर स्थिति में सीमा 10 लाख रुपए ही निर्धारित की गई है। तो इन सीमाओं से अधिक अगर किसी का टर्नओवर होता है तो उसे जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य हो जाता है। निर्धारित सीमा से अधिक टर्नओवर होने पर जो आपूर्तिकर्ता जीएसटी में लाइबल होंगे, यानी जीएसटी में रजिस्ट्रेशन के लिए लाइबल होंगे, उनके अलावा और कौन इसके लिए रजिस्ट्रेशन के लिए लाइबल होता है वो इस प्रकार आगे हैं। पूर्व में पंजीकृत व्यक्ति जो जीएसटी लागू होने के दिन से ठीक पहले वाले दिन पूर्व में प्रचलित अधिनियम के अधीन लाइसेंस रखता था, उसे जीएसटी अधिनियम प्रारंभ होते ही पंजीकरण करवाना होगा। यानी जीएसटी से पूर्व जो भी अधिनियम लागू था, उसके अधीन जो भी उसका रजिस्ट्रेशन था, वो अब समाप्त हो जाएगा और जी, फिर उसको आगे अपना व्यवसाय चालू रखने के लिए जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाना ही पड़ेगा। तीसरा है, यदि व्यवसाय हस्तांतरण अथवा उत्तराधिकार में मिला है तो हस्तांतरण की तारीख से पंजीकरण करवाना होगा। यानी किसी व्यक्ति को व्यवसाय है वो उत्तराधिकार में मिला है या हस्तांतरण में मिला है तो उसे हस्तांतरण की तारीख से अपने नाम से उसका, यानी अपने पेन से उसका रजिस्ट्रेशन है वो जीएसटी में करवाना पड़ेगा। और चौथा है, कंपनियों के विलय की दशा में उच्च न्यायालय के आदेश की तारीख या कंपनी रजिस्ट्रार द्वारा निगमन का प्रमाण पत्र जारी करने की तारीख से पंजीकरण करवाना आवश्यक होगा। कंपनियों का जो विलय होता है तो उस दशा में या तो उच्च न्यायालय के आदेश की तारीख या कंपनी रजिस्ट्रार द्वारा जो उनका निगमन का प्रमाण पत्र होता है, रजिस्ट्रेशन का एक तरह से प्रमाण पत्र होता है, उस तारीख से उन्हें जीएसटी में पंजीकरण करवाना आवश्यक हो जाएगा, क्योंकि इससे पहले वो उस अलग नाम से पंजीकृत थे, अब क्योंकि विलय के बाद उनका नया नाम हो जाएगा तो उन्हें अपने नए नाम से पंजीकरण करवाना आवश्यक होगा। जीएसटी में पंजीकरण करने के लिए जो कुल आवर्त की सीमा निर्धारित की गई है तो वह कुल आवर्त क्या होता है, उसमें किन किन मूल्यों को शामिल करते हैं, ये जानना भी आवश्यक है। तो कुल आवर्त से आशय निम्नलिखित के योग से है। तो कुल आवर्त में क्या शामिल करते हैं देखिए, नंबर एक, सभी करयोग्य पूर्ति उस आवक पूर्ति के मूल्य को छोड़कर जिस पर विपरीत प्रभार के आधार पर कर देय हो। ने सभी योग करयोग्य पूर्ति यानी जो टैक्सेबल माल की सप्लाई है या टैक्सेबल माल का जो विक्रय है वह इसमें आता है। केवल उस आवक पूर्ति को यानी इनवर्ड सप्लाई को छोड़कर जिस पर विपरीत प्रभार यानी रिवर्स चार्ज के आधार पर टैक्स देय हो। तो ये रिवर्स चार्ज या विपरीत प्रभार क्या होता है इसे हम आगे देखेंगे। दूसरा है करमुक्त पूर्ति, यानी कोई भी टैक्स फ्री सप्लाई है वो भी इसमें शामिल होगी, यानी टैक्स फ्री जो माल है जिनका व्यापार, जिनका विक्रय होता है तो वो भी इसमें शामिल होगा। तीसरा है माल या सेवाओं या दोनों का निर्यात, यानी माल या सेवा या दोनों का अगर निर्यात एक्सपोर्ट किया जाता है तो उसका मूल्य भी इसमें शामिल होगा। और ऐसे व्यक्तियों को अंतर्राज्यीय पूर्ति जो एक ही स्थायी खाता संख्या रखने वाले व्यक्तियों द्वारा की गई हो तथा जिसकी संपूर्ण, जिसकी गणना संपूर्ण भारत के आधार पर की गई हो। सामान्यतः जो जीएसटी में रजिस्ट्रेशन होता है वो परमानेंट अकाउंट नंबर यानी स्थायी खाता संख्या के आधार पर होता है।
तो एक व्यक्ति का एक ही स्थायी खाता संख्या होती है, लेकिन उसके कई व्यापार हो सकते हैं, कई बिजनेस उसके हो सकते हैं। तो जो जीएसटी में उसका रजिस्ट्रेशन होता है वो एक ही स्थायी खाता संख्या के आधार पर होगा, चाहे बिजनेस उसके कई प्रकार के हो सकते हैं। तो ऐसे व्यक्तियों द्वारा कोई भी अंतर्राज्यीय पूर्ति है वो भी इसमें शामिल की जाएगी। इसके बाद है कुल आवर्त यानी एग्रीगेट टर्नओवर में निम्नलिखित करों को शामिल नहीं किया जाता है, यानी जो कर है उनकी राशि इसमें शामिल नहीं करेंगे कुल आवर्त में। इसमें है केंद्रीय माल एवं सेवा कर यानी सीजीएसटी, दूसरा है राज्य माल एवं सेवा कर यानी एसजीएसटी, तीसरा है संघ राज्य माल एवं सेवा कर यानी यूटीजीएसटी, और चौथा है एकीकृत कर यानी आईजीएसटी, और पांचवा उपकर यानी कोई सेस अगर है तो उनको इसमें कुल आवर्त के मूल्य में शामिल नहीं करेंगे। इसी प्रकार यदि किसी व्यक्ति को जमा, अग्रिम या दिए गए ऋण पर ब्याज या बट्टे से आय होती है तो इसे कुल आवर्त में शामिल करेंगे। यानी व्यवसाय में किसी व्यक्ति को जमा, अग्रिम या दिए गए ऋण पर ब्याज या बट्टे से आय होती है तो इसको भी कुल आवर्त में शामिल करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो बट्टा या ब्याज है वह व्यापारिक गतिविधियों में प्राप्त हुआ है, अतः उसको एग्रीगेट टर्नओवर में शामिल किया जाएगा। ऋण पर चुकाया गया ब्याज भी सेवा की पूर्ति है, अतः इसे कुल आवर्त में शामिल किया जाएगा। अगर कोई आपूर्ति करता है या व्यापारी है ऋण पर ब्याज चुकाता है तो उस ब्याज को भी एग्रीगेट टर्नओवर में शामिल करेंगे, क्योंकि इसे सेवा की पूर्ति माना गया है, सर्विस की सप्लाई माना गया है। हालांकि ब्याज है वो एक करमुक्त सेवा है, यानी उस पर जीएसटी चार्ज नहीं होता है, लेकिन इस, इसको हम कुल आवर्त में शामिल करेंगे। अब हम बात करते हैं कि जो इसमें कुल आवर्त के अंतर्गत जो पॉइंट नंबर एक आया था सभी करों की पूर्ति, उसमें एक बात थी कि उस आवक पूर्ति के मूल्य को छोड़कर जिस पर विपरीत प्रभार के आधार पर कर देय हो, यानी विपरीत प्रभार क्या के आधार पर कर क्या होता है, रिवर्स चार्ज क्या होता है, तो उसको समझना भी जरूरी है। रिवर्स चार्ज का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर कोई व्यापारी जो जीएसटी में पंजीकृत है और वह गैर जीएसटी में गैर पंजीकृत व्यापारी से, यानी ऐसा व्यापारी जो जीएसटी में पंजीकृत नहीं है, उससे कोई माल खरीदता है, तो यहाँ पर जो जीएसटी जो क्रेता व्यापारी चुकाएगा तो विक्रेता उस जीएसटी को सरकार को जमा नहीं करा पाएगा, क्योंकि वह जीएसटी सिस्टम में नहीं है, क्योंकि वो जीएसटी में पंजीकृत नहीं है। अतः यहाँ पर जो उस डील यानी उस व्यवहार पर जो जीएसटी बनता है उसे जमा कराने की, वसूल करने की जिम्मेदारी क्रेता की ही होती है। यानी जो जो व्यापारी माल खरीदता है उसी की जिम्मेदारी होती है यहाँ पर जीएसटी वसूल करने की और सरकार को जमा कराने की। तो रिवर्स चार्ज सिस्टम में जो जीएसटी की वसूली और सरकार को जमा कराने की जिम्मेदारी है वह क्रेता की ही मानी जाती है।
रिवर्स चार्ज के आधार पर यानी विपरीत प्रभार के आधार पर जो कर देय होता है तो वो किन व्यवहारों में लागू होता है? जैसे मैंने आपको बताया कि अगर कोई GST में रजिस्टर्ड व्यापारी है, वह गैर रजिस्टर्ड व्यापारी से माल खरीदता है तो जो क्रेता व्यापारी है वही उस व्यवहार पर जो भी GST बनता है वो उस विक्रेता को भुगतान नहीं करेगा, बल्कि वो उसे काट कर, वो GST काट कर भुगतान करेगा, वो GST स्वयं रखेगा और फिर स्वयं ही उसे सरकार को जमा कराएगा। इसी प्रकार कुछ अन्य व्यवहार भी हैं जिन पर यह विपरीत प्रभार GST है वो लागू होता है। जैसे बिना छिले काजू की आपूर्ति किसान द्वारा रजिस्टर्ड कारोबारी को किया जाना, बीड़ी बनाने वाले पत्तों की आपूर्ति किसान द्वारा किसी रजिस्टर्ड कारोबारी को किया जाना, इसी प्रकार तंबाकू के पत्तों की आपूर्ति किसान द्वारा किसी रजिस्टर्ड कारोबारी को किया जाना। तो इन सब व्यवहारों में भी जो किसान है जिसका सामान्यतः रजिस्ट्रेशन GST में नहीं होता है, तो वह किसी रजिस्टर्ड व्यापारी या कारोबारी को जो GST में रजिस्टर्ड है उसे अगर इन सब वस्तुओं की सप्लाई करता है तो यहाँ पर जो GST इन पर लगता है वो क्रेता द्वारा ही चुकाया जाता है। यह क्रेता की ही जिम्मेदारी होती है कि इस इन व्यवहारों पर जो GST बनेगा वह क्रेता ही चुकाएगा, क्योंकि वही इसमें GST में रजिस्टर्ड होता है। अतः जिन व्यवहारों में विपरीत प्रभार के आधार पर कर देय हो यानी रिवर्स चार्ज के आधार पर GST लगता हो, उन व्यवहारों के मूल्य को किसी व्यापारी के कुल आवर्त यानी एग्रीगेट टर्नओवर में शामिल नहीं किया जाता है।